नमस्कार, मैं पूर्णा। हम सब जानते हैं कि 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में हमारे राम मंदिर का लोकार्पण होने वाला है। उसके लिए जो रामलला के लिए वस्त्र बुने जाने वाले हैं वो हमारे पुणे में बनने वाले हैं। वो कल्पना जिनके मन में आई dodhageshriramkeliye, उनके साथ हम आज बातचीत करने वाले हैं श्रीमती अनघा घैसास जी। नमस्कार अनघा जी, आपका यहाँ पे बहुत बहुत स्वागत है। पहला सवाल तो आपसे मुझे ये पूछना है कि dodhageshriramkeliye ये संकल्पना आपके मन में कैसे आई?
ऐसा है कि पिछले कई सालों से हर साल हम एक बुनकारी महोत्सव का आयोजन करते हैं पुणे में, जहाँ मेरे हैंडलूम्स हैं वहाँ पे हम ये कार्यक्रम करते हैं। ये इस वजह से करते हैं कि हमारे यहाँ बुनकरों को आ, सम्मान नहीं मिलता, उनको गरीब पिछड़ा गवार कहा जाता है। लेकिन आ, मुझे लगता है कि जो डिग्रीज हम लेते हैं शिक्षा में, वो डिग्री से भी ज़्यादा उनका जो ज्ञान है इस बुनकारी का, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उनको उसी तरह से सम्मान मिलना चाहिए जिस तरह से बाकी डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और ये सब उद्योग में लोगों को मिलता है। तो वो मिले, लोग उनका सम्मान करें, इसलिए मैं हर साल ये बुनकारी महोत्सव का आयोजन करती हूँ। वैसे हमने 2019 में लोकसभा के पहले 1 से 31 जनवरी नरेंद्र मोदी जी के लिए एक बुनकारी महोत्सव का आयोजन किया था, जिसको हमने नाम दिया था दो धागे देश के लिए, और लोगों ने भर भर के उसको प्रतिसाद दिया था। ये वस्त्र आपको मैं बहुत खुशी से और अभिमान से दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए, ये ऐसे लोगों ने बुना है जिन्होंने कभी अपने ज़िंदगी में हैंडलूम देखा भी नहीं था और पूरे अमेच्योर्स लोगों ने ये वस्त्र बुना है। एक भारत श्रेष्ठ भारत ऐसे इसके ऊपर बुना गया है। तो तभी मेरे मन में आया कि हमारे प्यारे प्रधानमंत्री जी के लिए अगर इतने लोग आते हैं, तो तभी हमारा प्लानिंग चल रहा था कि भगवान राम के लिए हर एक सामान्य व्यक्ति को ऐसे लगता है कि मैं कुछ करूं, मैं क्या कर, कर सकता हूं। तो मैंने ऐसा सोचा कि हर एक व्यक्ति तो पैसा खर्चा नहीं कर सकता, तो सभी मिलके दो-दो धागे बुन के भगवान राम के लिए वस्त्र बुनेंगे तो ये एक बहुत बड़ा महोत्सव हो सकता है। भगवान राम के लिए अपनी श्रद्धा का प्रदर्शन हो सकता है और सभी बुनकरों के लिए सम्मान भी उनको मिलेगा। इस प्रेरणा से हमने ये महोत्सव का आयोजन किया, जिसको नाम दिया dodhageshriramkeliye।
इसी को जुड़ के मुझे एक और सवाल पूछना है कि इस भव्य कार्य में, राम मंदिर के अयोध्या में बनने के कार्य में आपका भी एक बहुत महत्वपूर्ण सहभाग है, तो उसमें आपको कैसा लग रहा है कि आप इतना बड़ा सहभाग कर सक रहे हैं?
सबसे बड़ी बात ये थी कि आ, मुझे ये कार्य सौंपा गया था कि मैं अयोध्या राम मंदिर इस विषय पर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाऊं, जो मैंने 2012 में बनाई और ढाई साल के लिए पूरा मैं सिर्फ राम मंदिर पर फिल्म बना रही थी, जिसका श्रद्धा से परे जाके जिसका हमने संशोधन किया। और मुझे तब एक प्रकार का गुस्सा मन में था कि मेरे ही देश में मेरे ही आराध्य का अस्तित्व सिद्ध करने की नौबत हमारे ऊपर आ गई, तो इसका एक प्रकार एक गुस्सा था, इसका दुख था, वही बड़ी दुखद बात लगी।
बड़ी ही दुखद बात है।
मुझे लगा ये अपमानित कर रहे हैं हमारे आराध्य को। लेकिन जैसे जैसे कोर्ट में केस चल रहा था, आखिरी के कुछ दिन मैं फैज़ाबाद के हाई कोर्ट में थी, तब मुझे ऐसा लगा कि अरे ये तो एक अच्छी बात हो गई कि हमें सिद्ध करने का मौका मिला। अब मैं इसको मौका कह रही हूँ, क्योंकि किसी भी दूसरे धर्म के आराध्य का अस्तित्व इस तरह से जो हम वैदिक काल से हजारों साल से बता रहे हैं वो सिद्ध नहीं कोई कर पाएगा, जो हमारी हिंदू आराध्य के हम सिद्ध कर पा रहे हैं। तो ये हमारे लिए जिसको इष्टापत्ति बोलते हैं, संकट आ गया और उसी में से एक बहुत अच्छी सुसंधि हमें मिल गई कि जिस जिस पे हमने ये सिद्ध कर पाए हम लोग। तो ये बहुत बड़ी चुनौती थी जिसका उत्तर हम दे पाए, इसका बहुत आनंद और गौरव महसूस हो रहा है। तो वो फिल्म करने का भी पुण्य मुझे मिला, मैं सौभाग्यशाली मानती हूँ खुद को। और ये वस्त्र बुनने का कार्य भी मुझे दिया गया था, तो मैंने सोचा ये पुण्य मैं अकेली क्यों लूँ। तो ऐसा लगता है भगवान राम तो सभी के हैं, सभी धर्मों के हैं, सभी जाति के हैं, अकेले हिंदुओं के थोड़े हैं, सभी के हैं। जो जो भी इस देश में जन्मा है सभी के आराध्य भगवान राम हैं। तो सभी जाति धर्मों के लिए एक बहुत सुंदर वस्त्र बुनने का कार्यक्रम अगर सभी ने मिलकर किया, दो दो धागे अपने श्रद्धा के और विश्वास के इसमें बुने, तो ये बहुत बड़ी बात होगी और बड़ा महोत्सव हम आयोजित कर सकते हैं। देखिए, संस्कृत में ताना और बाना को ओत प्रोत कहते हैं। ओत माने ताना, वार्प जिसको कहते हैं, और वेफ्ट को यानी कि बाना, बाने को हम प्रोत कहते हैं। तो ओत एक होता है, प्रोत तीन होते हैं, पांच होते हैं या छह होते हैं। उसके ऊपर साड़ी का टेक्सचर तय होता है, साड़ी का भी और रंग का भी। प्रोत जितने धागे होते हैं उसका रंग का आधिपत्य और टेक्सचर का आधिपत्य उस वस्त्र के ऊपर होता है, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ थ्रेड्स ज़्यादा होते हैं।
तो मुझे ऐसे लगा कि हम भगवान राम के प्रति ताना विश्वास का और बाना श्रद्धा का, ओत प्रोत ऐसे अगर एक टाइट बना के हमने एक वस्त्र बुना तो सभी के एक श्रद्धा का प्रतीक ये वस्त्र तैयार होगा और वह हम भगवान राम को पहनाने के लिए राम मंदिर न्यास को सुपुर्द कर पाएंगे। तो ये बहुत बड़ा गौरव होगा हमारे लिए।
मेरा अगला सवाल उसी पे है। Maharashtra में पुणे जैसे हमारे शहर से राम मंदिर अयोध्या के लिए हम ये बुन के भेज रहे हैं, तो इसमें आपको कैसा लग रहा है?
Maharashtra का नाम ही Maharashtra है, जिसमें कुछ कमी नहीं है। यहाँ अनेक कला है, जैसे वैसे पूरे भारत में है, लेकिन क्योंकि हम लोग ये बुनकारी का काम पुणे में करते हैं तो हमने सोचा कि ये पुणे में बनाया जाए। और मराठी में बहुत मजाक से बोलते हैं पुणे तिथे काय होणे, माने पुणे शहर में किसी चीज़ की कमी है नहीं, संस्कारित शहर है और संस्कृति का मैका कहा जाता है इसको। तो इसीलिए हमने सोचा कि Maharashtra में अगर ये बने और हर एक राज्य से दो दो हैंडलूम यहाँ आ रहे हैं, हथकरघे आ रहे हैं, तो पूरे देश भर से सभी बुनकर यहाँ आएंगे। नेपाल और श्रीलंका से भी दो दो हैंडलूम आ रहे हैं और वहाँ के कलाकार भी अपनी अपनी रामलीला लेके यहाँ पे उपस्थित होंगे। तो वो देखने का हमें बहुत अच्छा मौका यहाँ मिलेगा। इस बुनकारी के साथ साथ वहाँ पे अलग-अलग संप्रदायों के कीर्तनों का भी आयोजन किया गया है। बहुत अच्छे कीर्तनकार यहाँ आके कीर्तन करेंगे। सुबह शाम भगवान राम की आरती होगी और इसी के साथ साथ अलग-अलग कलाकार यहाँ आके अपनी-अपनी कला प्रस्तुत करेंगे जो भगवान राम से संबंधित है। और इसका अध्यक्ष पद हमने इस कार्यक्रम का, हमें बहुत बड़ी हस्ती इसके लिए मिली है, जो है देवांग कोष्टी समाज के शंकराचार्य है। देवांग कोष्टी माने सिर्फ जो ईश्वर के वस्त्र बुनते हैं। देवांग ऋषि थे, ये उनके आगे की पीढ़ियां हैं सब, जिनको आपको पता है, जिनको छत्तीसगढ़ में देवांगन कहा जाता है, तो ये सरनेम उसी से आया है। तो भगवान के ईश्वर के वस्त्र बुनने वाले, उनका सम्मान किया जाता है समाज में बहुत। तो ये उनके शंकराचार्य है। हम्पी में उनका बहुत बड़ा आश्रम भी है और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने दो बड़े पुराने मंदिर उनको संभालने के लिए, उनका प्रोटेक्शन करने के लिए और पूरा उसका व्यवस्था करने के लिए उनको दिए हैं और वो बहुत भली भांति उसको संभाल भी रहे हैं। तो वो हमें अध्यक्ष के रूप में मिले हैं जो स्वयं कोष्टी समाज से हैं। तो ये हमारे लिए गौरव की बात है और इसीलिए पुणे में ये वस्त्र बुनना और उन्हीं के साथ बुनना ये बहुत बड़ी हमारे लिए।
पुणे के लिए भी एक बहुत बड़ी बात है कि आपके जैसे ये सब बुनाई यहाँ पे हो रही है। अगर आप देखें तो हस्तकला की तरफ अभी अगर जो भी ट्रेडिशंस बढ़ रहे हैं तो उसमें आपका भी एक बहुत बड़ा योगदान है। तो उसके बारे में आपका क्या कहना है कि ये कैसे उसको सपोर्ट करेगा?
इसमें उद्दिष्ट ये है कि सिर्फ चार दिन का महोत्सव हुआ, एक महीने का महोत्सव हुआ और बात खत्म हो गई, ऐसा हम करना नहीं चाहते। इसके आगे जाकर इतने लाखों लोग, हमारी अपेक्षा है यहाँ 10 से 15 लाख लोग आकर दो दो धागे बुनने की अपेक्षा हमारी है। तो इतने सारे लोगों को एक बार बुनकर समझे कि कितना मुश्किल काम करता है। माने मैं हमेशा कहती हूँ, शास्त्र, गणित, पेशेंस और क्रिएटिविटी, ये चारों चीज़ों का संगम बुनकारी है। देखिए, हमारे वैदिक कालों में से अभी तक किसी भी कला को हमने शास्त्र का नाम दिया है। पाक शास्त्र है, बुनकारी का शास्त्र है, तो ये बहुत मुश्किल कला है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहती हूँ, वैदिक काल में जो हमारी दो विदुषियाँ थी, गार्गी और मैत्रेयी, उनमें से गार्गी बुनकर थी। तो जो सभाओं में पंडितों को हराती थी, बड़े-बड़े ज्ञान का सागर थी, वो बुनकारी का काम करती थी। इसका मतलब ये है कि ये बहुत मुश्किल काम है और ये जो काम करने वाला बुनकर है उसका ज्ञान हमारे पास नहीं है, तो वो हमसे बड़ा ज्ञानी है और हमने उसको वो सम्मान देना चाहिए। क्या हुआ है, हमारे यहाँ बुनकरों को सम्मान नहीं है, डिग्री नहीं है, इसीलिए आज के युवा बुनकारी की तरफ नहीं बढ़ रहे हैं। तो हमारी इच्छा है कि उनको वो अगर सम्मान मिलेगा, वो डिग्री भी उनको मिलेगी, तो मुझे विश्वास है कि बुनकारी क्यों नहीं करेंगे कोई, ये तो मुश्किल काम है, ज़रूर करेंगे। तो इससे ये कार्यक्रम के बाद एक क्लस्टर खड़ा करने का हमारा स्वप्न है इससे, और मुझे विश्वास है ये पूरा होगा।
बहुत ही अच्छा विश्वास है आपका और हम सब सपोर्ट करते हैं इसको। इससे एक और चीज़ मुझे मन में आई कि अगर हम सामान्य जनों का इसमें योगदान कर रहे हैं, आपको ये विचार कैसे आया कि सामान्य लोगों को भी इसमें इंक्लूड किया जाए या इनको भी साथ में लेके चला जाए?
देखिए, भगवान राम का चरित्र जब आप देखेंगे तो भगवान राम ने एक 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 अलग अलग जाति के अति सामान्य लोगों को पास किया है, माने उनके नज़दीक, उनके कार्य में उनको सम्मिलित किया है। वो शबरी हो, सुग्रीव हो, या ऐसे बहुत सारे हैं कि जाति पाति का तो तब कुछ संपर्क था ही नहीं। भगवान राम भाव के भूखे हैं और जिन वहाँ तो जाति का कोई संबंध नहीं है, धर्म का कोई संबंध नहीं है। तो मुझे ऐसा लगा कि सभी धर्मों के, सभी जाति के लोग एक समतल होकर एक साथ आए, भगवान राम की भक्ति में विश्वास के दो धागे बुने, तो मुझे लगता है ये उन तक वो भावना राम, भगवान राम तक पहुंचेगी और सभी सामान्य व्यक्ति को, व्यक्तियों को ऐसा लगेगा कि मैंने भगवान राम के कार्य में थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन किया। इसी इसी से प्रेरित होके ये कार्यक्रम में मुझे लगा लाखों लोग एक साथ आ जाए, और सिर्फ पुणे से नहीं, पूरे Maharashtra से, हमारे तो बाहर से भी बुनकर आ रहे हैं, अलग-अलग जातियों के ही नहीं, धर्मों के भी आ रहे हैं। इसमें कितने सारे मुस्लिम बुनकर हैं, कितने सारे मुस्लिम लोग भी आ रहे हैं जो अपने भक्ति के दो-दो धागे बुनेंगे।
ये बहुत अच्छी बात है। और इसके साथ एक और मेरे मन में एक छोटा सा सवाल था कि अगर हम देखें तो ये सब जो हो रहा है वो हैंड वोवन है, लेकिन हैंड वोवन के साथ साथ ही हैंडलूम पे किया जाए या हथकरघे पे किया जाए, तो ये कल्पना आपको कैसे आई?
ऐसा है कि पहले ज़माने में जब एक बेटी की शादी तय हो जाती थी तो वो पिता नारियल और उसका मानधन लेके बुनकर के पास जाते थे और उसको वो अर्पण करते हुए बोलते थे कि मेरी बेटी का ब्याह तय हुआ है तो उसको लाभ उसको लाभ हो ऐसा वस्त्र तुम बुनो। तो वो बुनकर वो भाव मन में लाकर वो वस्त्र बुनता था। उसके लिए श्लोक भी है ऋग्वेद में। ऋग्वेद में ऐसे उल्लेख है कि वधु अपना उत्तरीय माने शामूल्य बताया है ये शब्द, शामूल्य माने शेला जो साड़ी के ऊपर Maharashtra में पहनाया जाता है, तो वो शामूल्य खुद अपने हाथ से बुनकर उसको परिधान करके स्वयंवर में जाती थी और फिर अपना पति चुनती थी, ब्याह होता था। तो अब तो वो रिवाज नहीं है। तो हम क्या करते हैं, किसी का कस्टमाइज ऑर्डर आया तो लक्ष्मी रोड पे जो मेरे हैंडलूम्स हैं वहाँ पे पूरे फैमिली को हम बुलाते हैं। वो बेटी को बोलते हैं तुम लूम पर बैठो, दो धागे अपने वस्त्र में बुनो, और उसके माँ पिता काका मामा सब लोग आके दो दो धागे बुन के जाते हैं। उसके लिए ये एक संस्मरणीय वस्त्र बन जाता है। तो वो तब की जो प्रथा है अभी हम उसका पालन कर रहे हैं। कोई भी चीज़ मशीन से जब बनती है तो उसमें भाव नहीं होता, बुनकर जब हाथ से बुनता है तो उसमें भाव आता है। अभी मैं हैंड मैं पावर लूम पे तो एक हाथ शेला बना के भगवान राम को समर्पित कर सकती थी, लेकिन वो फिर वो मशीन का भाव हो गया, वो मेरा भाव थोड़ी है। तो लोगों, लाखों राम भक्त है, तो सबके मन में भगवान राम के लिए भाव है और उनको लगता है कि मैं कुछ तो छोटी सी बात करूं, मेरे पास पैसे नहीं है लेकिन मैं दो धागे तो बुन सकता हूं आकर। इसीलिए उनका भाव वो वस्त्र में सम्मिलित हो, वो भाव उसमें प्रकट हो और वो भाव भगवान राम के चरणों तक पहुंचे, ये भावना मन में रखते हुए हमने हैंडलूम का कार्यक्रम किया।
तो माने राम जी के लिए जो वस्त्र बन रहे हैं तो गाने भी वैसे ही चलते होंगे और वैसे ही श्लोक चलते होंगे, तो बहुत ही सुंदर वातावरण होता होगा। इस अवसर पर आपने जो एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट किया है कि सारे जाति धर्म के लोग आए और राम का जाप करें, तो इसके बारे में जो आपको सूझा वो कैसे और क्यों?
ऐसे है कि भगवान राम तो किसी जाति या धर्म के नहीं हैं, जो भी जिन जो भी यहाँ जन्मे हैं हर एक के धरोहर तो भगवान राम है। तो वो भाव हर एक व्यक्ति में हो और आप जब वहाँ बुनने के लिए आते हो तो भगवान राम का नाम नामस्मरण करते हुए आप दो धागे बुने, ऐसी वहाँ हमने सबको विनती की है और करने की ज़रूरत ही नहीं है, हर एक व्यक्ति के मन में वो है। इसमें 11 तारीख को आ, हमारे गोविंद देवगिरी जी स्वामी हैं जो मंदिर निर्माण के कोषाध्यक्ष हैं। 12 तारीख को वासुदेवानंद सरस्वती शंकराचार्य जी हैं जो प्रयागराज के हैं, उनका बहुत सुंदर व्याख्यान यहाँ होने वाला है। फिर साध्वी ऋतुंभरा जी हैं और भगवान राम के जो वकील थे रविशंकर प्रसाद जी, मदन मोहन पांडे जी, और जिन्होंने उत्खनन किया वो तब के आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर डॉक्टर मणि, जे साई दीपक, इन सब का बहुत बढ़िया इंटरव्यू इसमें होगा, जिसमें पता चलेगा कि कोर्ट में एक्चुअली क्या हुआ, क्यों हिंदुओं की तरफ से भगवान राम की तरफ से ये निकाल इसका आ गया। तो ये सब चीज़ें वहाँ दिखाई जाएगी। वो फिल्म भी जो मैंने बनाई है वो भी वहाँ दिखाई जाएगी, तो लोगों को एक पता चलेगा कि एक्चुअली ये केस क्या है। वो ठीक तरह से तब के ज़माने में वो सरकार ने दिखाई नहीं और लोगों तक पहुँचा नहीं कि एक्चुअली क्या हुआ था कोर्ट में। तो क्योंकि मैं स्वयं वहाँ थी तो वो पूरा मैंने उस फिल्म में भी दिया है और वो सब लोग तो वहाँ थे जिनका इंटरव्यू हम उसमें दिखाने वाले हैं। तो ऐसे बहुत सुंदर कार्यक्रम वहाँ होंगे, उसका लाभ भी आप लीजिए, ये मैं ज़रूर सबको आह्वान करूँगी।
तो आपने इत-, इतने सारे लोगों को यहाँ पे इकट्ठे किया है, सारे जाति धर्म कोई भी कहाँ से भी आए, आप सबको इकट्ठे करने के लिए इतने जुटे हुए हैं। तो इस मा-, किस किस माध्यम से, किन किन माध्यमों से आप जुड़ी हैं और इसका प्रचार कर रही हैं कि दो धागे श्री राम जी के लिए, तो किन किन माध्यमों से इसका प्रचार हो रहा है अभी, ताकि सब लोग आए और दो धागे बुन ले?
जी, इससे ऐसा है कि हम सोशल मीडिया का तो एक बहुत अच्छा आजकल पैटर्न है कि एक प्लेटफॉर्म है कि जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं। हमने अलग-अलग हाउसिंग सोसाइटीज़ में पोस्टर्स लगाए हैं, सबको आह्वान कर रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, होर्डिंग्स लगी है, अंदाज़ा डेढ़ दो लाख इन्विटेशंस देश भर पूरे जाएंगे। और मुझे लगता है अच्छी बात का प्रचार बहुत जल्दी हो जाता है, लोगों तक भगवान राम की भावना जल्दी से जल्दी पहुंच जाए, इसके लिए जो भी प्रयास हम कर रहे हैं इसमें आपका भी मुझे लगता है कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा होगा। आपके माध्यम से हम ज़्यादा से ज़्यादा भक्तों तक पहुंच पाएंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ और उसमें सम्मिलित हो, दो दो धागे बुने।
ज़रूर ज़रूर, हम सब तो अपना पूरा प्राणपण लगा देंगे। और एक आखिरी सवाल मुझे आपसे ये पूछना था कि अम, जो भी आपने अभी तक लोगों से बात की है इसके बारे में कि दो धागे श्री राम जी के लिए, तो लोगों का इसके तरफ क्या नज़रिया है देखने का?
ऐसा है कि सभी लोग तो जब कार्यक्रम होगा या मंदिर लोकार्पण होगा तो सब लोग तो भारत पूरा उठ के अयोध्या नहीं जा सकता, लेकिन मैंने जो भगवान राम के लिए कुछ छोटा सा प्रयास किया है वो तो भगवान राम के चरणों तक पहुंच सकता है इस माध्यम से। इसीलिए लोगों को ये भावना, ये संकल्पना बहुत अच्छी लगी और मुझे विश्वास है कम से कम 12 से 15 लाख लोग यहाँ सम्मिलित होंगे और दो दो धागे ज़रूर बुनेंगे इसमें।
ये तो बहुत ही बड़ी खुशी की बात है। और पहले ही दिन जब राम जी का ऐसे वस्त्र के साथ स्वागत होगा और बहुत सारा अच्छा वहाँ पे लोग होंगे बहुत सारे, तो ये बहुत ही अच्छी बात होगी। और मैं बहुत ही खुश हुई आपके साथ बात करके, बहुत सारे लोगों के सवालों के हमने जवाब आपके तरफ से लिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। नमस्कार।
नमस्कार, नमस्कार।